लोग यहाँ पर जो है कंज्यूमर नंबर अपना यहाँ पर जो है डाल लो। मेरा कंज्यूमर नंबर हम यहाँ पे हम्म, तो पेमेंट दोस्तों यहाँ पर जो है हो गया है अपना नॉर्थ पावर को। यहाँ से मैं अकाउंट का बैलेंस चेक करूँगा तो आप लोग दोस्तों देख लो कितना है, दो सौ सैंतीस रुपया शो कर रहा है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे नए वीडियो में। दोस्तों आप लोग में से हमारे एक भाई का डिमांड आया था कि विकास भाई हम जो है यहाँ पर जो है मीटर का रिचार्ज कैसे कर सकते हैं। हालांकि हमने पिछली वीडियो में भी बताया था और वो जो हमारी वीडियोस थी करीब डेढ़ लाख के अप्रोक्स वो चली थी, बहुत अच्छा खासा प्यार उस पर जो है मिला था। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, ये जो है स्मार्ट मीटर का रिचार्ज अगर आप लोग के घर में अगर लग गया होगा तो आप लोग चुटकियों में यहाँ पर जो है रिचार्ज कर सकते हो। पिछली वीडियो में हमने बताया था काफ़ी भाई यहाँ पर जो रिचार्ज किए थे, काफ़ी भाइयों का यहाँ पर जो है प्रॉब्लम फंसा था कि हम यहाँ पर जो है रिचार्ज कर लेते हैं अपने मीटर में, लेकिन यहाँ पर जो है बिजली ही नहीं आती है। सारा चीज़ बताऊंगा अपने इस वीडियो में, तो आइए हम लोग यहाँ पर जो है शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहूँगा, अभी जो है मेरे मीटर में कुछ बैलेंस यहाँ पर जो है, अगर ये दोस्तों माइनस में चलेंगी, जैसे कि अगर माइनस पचास माइनस बीस में अगर चलेंगी ना, चलते चलते यहाँ पर जो है ये लाइन कट जाएंगी। लाइन कटेगा तो आपके घर में यहाँ पर जो है बिजली पूरा कनेक्शन सभी यहाँ पर जो है ख़त्म हो जाएंगी। जैसे कि फ़ैन वगैरह चल रहे थे वो सब चलना यहाँ पर जो है बंद हो जाएंगी। जैसे आप लोग एग्जाम्पल ले सकते हो, ये अच्छा ही है क्योंकि बहुत सारे भाई यहाँ पर जो है बिजली को यूज कर लेते थे और यहाँ पर जो रिचार्ज भी नहीं करते थे, लेकिन ये जो कनेक्शन आ गया है तो बहुत सारे भाई अब यहाँ पर जो सचेत हो गए होंगे और जितना का उनका उपयोग रहता होगा वो जो अपना यहाँ पर जो उपयोग कर लेते होंगे। एग्जाम्पल जैसे हम यहाँ से जा रहे अपने कहीं और एक दो साल के लिए और यहाँ पर जो घर पे कोई नहीं है तो रिचार्ज यहाँ पर जो है अगर हम नहीं करवाएंगे तो यूज भी यहाँ पर जो है नहीं हो, हो पाएगा और हमारे घर पे यहाँ पर जो है bijlibill भी नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग वो सारी बात को छोड़ते हैं और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे यहाँ पर जो रिचार्ज कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर जो है पास में आ जाओगे और यहाँ पर जो अपने मोबाइल के होम स्क्रीन से आप लोगों को यहाँ पर जो है डाउनलोड कर लेना है अपना यहाँ पर जो है bihar sugam ऐप। तो प्ले स्टोर यहाँ पर जो है ये मेरा फ़ोन का है, प्ले स्टोर मैं यहाँ से खोलता हूँ। प्ले स्टोर खोलने के बाद यहाँ से जो है bihar sugam आप लोगों को यहाँ से सर्च कर लेना है, bihar sugam smart meter app, ठीक है, ये सर्च कर लेना है। और सर्च करके आपको यहाँ जो है फ्रंट में ऊपर कुछ इस प्रकार ये जो एप्लीकेशन है आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिल जाएगा। सॉरी मेरा डाटा ऑन नहीं है। हाँ, कुछ इस प्रकार अपना ये जो ऐप है देखने को मिल जाएगा, bihar sugam smart meter app, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से ओपन कर लूँगा। ओपन कर लेने के बाद कुछ इस प्रकार अपना यहाँ जो है मोबाइल का होम स्क्रीन शो कर रहा होगा। तो हमको ज़्यादा कुछ यहाँ पर जो है नहीं करना है, हमको तुरंत यहाँ पर जो है quick recharge pay and bill यहाँ से जो है रिचार्ज करना है। अगर आप लोग दोस्तों यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हो, जैसे कि कंज्यूमर नंबर डाल के, मोबाइल नंबर डाल के, और यहाँ से जो है लॉगिन भी कर सकते हो अपने कंज्यूमर नंबर का। तो हम लोग चलते हैं डायरेक्ट क्विक रिचार्ज पे। क्विक रिचार्ज से आप लोग जो है किन्हीं के भी स्मार्ट मीटर का यहाँ पर जो है रिचार्ज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर जो मैं अपना यहाँ पर जो है कंज्यूमर नंबर मैं यहाँ पर जो है डालूँगा। तो कंज्यूमर नंबर हम यहाँ पर जो है अपना डालेंगे। तो आप लोग यहाँ पर जो है कंज्यूमर नंबर अपना यहाँ पर जो है डाल लो। मेरा कंज्यूमर नंबर हम यहाँ पे डाल लेते हैं। हाँ, कंज्यूमर मैंने कंज्यूमर नंबर मैंने यहाँ पर जो है डाल दिया। आप लोग यहाँ पर जो मीटर नंबर भी यहाँ पर जो है डाल सकते हो। तो कंज्यूमर नंबर हमने यहाँ पर जो है डाल दिया और यहाँ पर जो है अमाउंट को हम लोगों को यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोगों का दोस्तों 500 का होगा, 1000 का होगा, 1500 का होगा तो यहाँ से जो है सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मेरा यहाँ पर जो है ज़्यादा का अमाउंट नहीं है, मैं यहाँ पर जो है 100 का यहाँ पर जो है मैं रिचार्ज करूँगा, ठीक है, 100 का। और 100 का रिचार्ज करने के बाद यहाँ पर जो है प्रोसीड यहाँ पर जो है आगे कर देना है। प्रोसीड कर देने के बाद मेरा यहाँ पर जो है सारा चीज़ शो कर रहा है। यहाँ पर जो कंज्यूमर नंबर यहाँ पर जो है शो कर रहा है, मीटर नंबर शो कर रहा है और यहाँ पर जो है कंज्यूमर नेम जिनके नाम से है ये भी यहाँ पर जो है शो कर रहा है। तो हम लोग यहाँ से जो है डायरेक्ट यहाँ पर जो है आगे बढ़ेंगे पेमेंट की तरफ। अगर आप लोग दोस्तों फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह चलाते हो तो डायरेक्ट ही कर सकते हो इसी ऐप से। अगर नहीं चलाते हो आप लोग तो जा कर के साइबर कैफ़े में भी यहाँ पर जो है डलवा सकते हो। अपना यहाँ पर जो है मांग रहा है डेबिट कार्ड के माध्यम से, कार्ड के माध्यम से पेमेंट, और यहाँ पर जो है नेट बैंकिंग, वॉलेट और यूपीआई। तो मैं अपना यहाँ पर जो यूपीआई के माध्यम से यहाँ पर जो मैं डालूँगा। अगर क्यूआर कोड अगर आप लोग क्यूआर से अगर करना चाहोगे तो यहाँ पर जो है क्यूआर कोड भी स्कैन आ रहा होगा, इसको जो है आप लोग स्कैन करके भी यहाँ पर जो है पे कर सकते हो। मैं अपना यहाँ पर जो है यूपीआई के माध्यम से यहाँ पर जो मैं पेमेंट करूँगा और तो अपना मैं यहाँ पर जो यूपीआई आईडी मैं यहाँ पर जो है मैंने डाल दिया, यूपीआई आईडी मैंने यहाँ पर जो है डाल दिया और यहाँ से जो मैं मेक पेमेंट पे मैं जा कर के सेलेक्ट करूँगा। तो मेक पेमेंट पे यहाँ पर जो है हमारे गूगल पे पे यहाँ पर जो एक नोटिफिकेशन आएगा अभी पेमेंट करने का, आया यहाँ पर जो है पेमेंट करने का नोटिफिकेशन। तो यहाँ से मैं जा कर के यहाँ से जो है पे कर दूँगा। सेंड सौ rupees to North Power Limited है ना, तो यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा और येस कंटिन्यू पर जा कर के और यहाँ से जो है अपना यहाँ पर जो मैं अपना पिन डालूँगा और पिन डालने के बाद अपना यहाँ पर जो है पेमेंट हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है पेमेंट पहले यहाँ पर जो है कर देता हूँ। पहले मैं आप लोग को पेमेंट करने से पहले मैं अपना यहाँ पर जो है मीटर का बैलेंस आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि हमारे मीटर में अभी कितना बैलेंस यहाँ पर जो है शो कर रहा है। आप लोग भी कहोगे कि भाई रिचार्ज किए थे नहीं आया था, तो आप लोग यहाँ पर दोस्तों ट्रिपल वन डालना है बैलेंस इंक्वायरी के लिए। हम्म, देखो एक सौ सैंतीस रुपया अभी मीटर में शो कर रहा है, एक सौ सैंतीस रुपया है ना, एक सौ सैंतीस रुपया मीटर में शो कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पर जो है पेमेंट करते हैं, उसके बाद यहाँ पर जो मैं आप लोग से बात करूँगा। तो पिन वगैरह मैं यहाँ पर जो है डाल देता हूँ। हम्म। तो पेमेंट दोस्तों यहाँ पर जो है हो गया है अपना नॉर्थ पावर को, क्या है, north power corporation, north Bihar power distribution, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों पेमेंट हो गया है गूगल पे से। और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि डायरेक्ट अपना यहाँ पर जो है मीटर में लाइन आया है कि नहीं आया है। तो चलिए दोस्तों हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर जो है देख लेते हैं मीटर में बैलेंस अभी कितना शो कर रहा है। बैलेंस चेक करने के लिए अपने आप जो है ट्रिपल वन अपना लोग को यहाँ पर जो है सेलेक्ट करना है। तो तीन बार एक यहाँ पर जो है मैं दबा दूंगा, एक दो तीन। तो दोस्तों यहाँ पे देख लो अपना यहाँ पर जो है सौ रुपया का पेमेंट यहाँ पर जो है शो कर दिया था। तो यहाँ से मैं अकाउंट का बैलेंस चेक करूँगा। तो आप लोग दोस्तों देख लो कितना है, दो सौ सैंतीस रुपया शो कर रहा है ना, दो सौ सैंतीस रुपया। तो फटाक से यहाँ जो है मीटर में हमारे यहाँ जो है बैलेंस आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है बहुत गर्मी लग रही है, तो शायद मैं यहाँ जो पसीना पसीना हो गया था। तो आप लोग को ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप लोग दोस्तों स्मार्ट मीटर का रिचार्ज करते हो, घर में यहाँ पर जो है आ, मीटर में लाइन अगर नहीं आता है तो आप लोग जा कर के यहाँ जो बिजली ऑफिस में आप लोग जा कर के शिकायत कर सकते हो। होगा शायद कि अगर आप लोगों का बकाया अगर पैसा अगर रहेगा, बकाया पैसा अगर बाकी होगा तो शायद उसी में यहाँ पर जो है कटता होगा। तो आप लोग जा कर के बिजली ऑफिस में आप लोग यहाँ पर जो कंप्लेंट कर सकते हो अपनी। तो आप लोग कमेंट में बताना कि आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा। और बेझिझक यहाँ पर जो है डाउनलोड कर लेना है bihar sugam smart meter आपको, और वहाँ से जा कर के क्विक रिचार्ज पे जा कर के किन्हीं भाई का यहाँ पर जो है आप लोग रिचार्ज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।